Wherever we go, we'll always know.
Hi guys, welcome to the love and light 369 tarot. कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, मैं हाजिर हूँ आप सभी के सामने एक और न्यू रीडिंग लेके, और रीडिंग होगी लेट नाइट थॉट्स के लिए। देखिए कि आपके पर्सन के लेट नाइट थॉट्स क्या हैं आपके लिए। सो गाइस, एक general timeless and collective reading है, आप इसे जब मर्जी देख सकते हो, आपको हेल्प करेगी। और अगर आप उससे पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हो तो स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर दिए गए हैं, आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हो for love reading, health reading, career reading, सभी तरीके की READINGS मैं करती हूँ। सो चलिए रीडिंग को शुरू करते हैं और देख लेते हैं क्या आता है रीडिंग में। So be positive and let's see कि क्या एनर्जीज हैं आपके पर्सन की। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए हमारे व्यूवर्स जिस पर्सन के बारे में सोच रहे हैं उस पर्सन के लेट नाइट थॉट्स क्या हैं हमारे व्यूवर्स के लिए। प्लीज़ गाइड करें लेट नाइट थॉट्स के लिए। Nine of cups, four of cups, let's see, we have ten of swords, seven of wands, six of wands की एनर्जी है यहाँ पर। सो गाइस, यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले साइन बता देती हूँ। यहाँ पर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, मीन और वृश्चिक राशि, जेमिनी, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला और कुंभ राशि, and Aries, Leo and Sagittarius, मेष, सिंह और धनु राशि। तो ये साइन मुझे यहाँ पर, अ, दिखाई देते हैं।
अभी जो अगर मैं इनके एनर्जीज को देखूँ, अगर इनके लेट नाइट थॉट्स को देखूँ, देखो सबसे पहली चीज़ तो जो मुझे दिखाई देती है वो ये कि आपके पर्सन बहुत सारी इच्छाएँ रखते हैं आपको लेकर के, you know मन में ना उनके सपने, आई थिंक इस RELASTIONSHIP से रिलेटेड, आपसे रिलेटेड बहुत सारे सपने हैं उनके मन में, विशेज़ हैं, you know कुछ जैसे कि होता है ना कि हो सकता है आपने भी सोचा हो, उन्होंने भी, आप दोनों ने मिलके कुछ चीज़ें ऐसी सोची हैं कि हम साथ में रहेंगे और RELASTIONSHIP में सारी चीज़ों को हम करेंगे, हम you know life को इस तरीके से एंजॉय करेंगे। तो वो वाली कुछ एनर्जी मुझे यहाँ पर दिखाई देती है। कहीं ना कहीं आप इनकी विश फुलफिलमेंट हो, मतलब कंप्लीशन। मैं यहाँ पर ऐसा भी देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर जो अपनी लाइफ में खुद को बहुत इनकम्प्लीट सा महसूस करते हैं और वो चाहते हैं कि आप उनके साथ रहो, ठीक है, आपके साथ रह के उनको कंप्लीशन फील होता है, क्योंकि नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी है, टेन ऑफ कप्स कहीं ना कहीं कंप्लीशन को बताता है। और यहाँ पर है फोर ऑफ कप्स की एनर्जी। आपके साथ जो भी टाइम स्पेंड किया वो भी इनको याद आता है और आगे भी मुझे ऐसा दिखाई देता है कि आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। You know मैं यहाँ पर फीलिंग्स देख रही हूँ आपके पर्सन के दिल में आपके लिए, कुछ ऐसी फीलिंग्स जो कि ये बताती हैं कि इनको आपके साथ रहना है, या आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, या आपके साथ रहना चाहते हैं, या आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। क्योंकि मुझे यहाँ पर ऐसा दिखाई देता है सेवन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी के साथ कि you know आपने ना इस पर्सन को हमेशा अप्रिशिएट किया हर चीज़ के लिए, हमेशा आपने इनको स्पेशल फील करवाया है, हमेशा आपने इनको मतलब ऐसे ट्रीट किया है कि यही है जो भी है सब कुछ, रिस्पेक्ट भी आपने इनको बहुत दी है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ना, ये इनके दिमाग में बहुत चलती है। मतलब एक तरीके से आप ये कह सकते हो कि आपके पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि मैं उसी के साथ खुश था, ठीक है, वो ऐसा फील कर पा रहे हैं कि मैं, जैसे कि वो जो है वो आप ही के साथ खुश थे, इस चीज़ को फील कर पा रहे हैं। या मैं कहूँ कि उनके दिमाग में चीज़ आ रही है बहुत ज़्यादा कि यार मैं कुछ भी कर लूँ अपनी लाइफ में, लेकिन मुझे वो खुशी महसूस नहीं हो रही जो उसके साथ रह कर के होती थी। ऑलराइट, सो मैं यहाँ पर वही खुशी देख पा रही हूँ। बट ये ये तो है ही है, साथ में यहाँ पर टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आ जाती है जो कि मुझे ये बताती है कि आपके जो पर्सन है ये सारी चीज़ें तो सोच ही रहे हैं वो आपके लिए, आपके साथ जैसे उनको रहना है, आपके बिना इनकम्प्लीट महसूस हो कर रहे हैं, उनको ये एहसास हो रहा है कि आपके साथ वो ज़्यादा खुश रहते हैं, आपके बिना वो इतने खुश नहीं रह पाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हो रही है, लेकिन उसके साथ ही यहाँ पर आ जाती है टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। मे बी आपके पर्सन ने जो है कहीं ना कहीं आपको धोखा दिया था, कहीं ना कहीं आपको चीट किया था, ट्रस्ट इश्यूज आ गए, आपका ट्रस्ट ब्रेक किया था उस पर्सन ने। तो यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई देता है कि ये सारी चीज़ें तो सोच रहे हैं, लेकिन ये इस, इस, उसमें फंस गए हैं।
जो इन्होंने आपको धोखा दिया, जो इन्होंने आपसे झूठ बोला, अब इसके बाद में ना इनके लिए काफ़ी मुश्किल है आपकी तरफ आना, या फिर इनको ऐसा लगता है कि अब वो उसकी तरफ अगर गया भी तो मैं उसको क्या बोलूँगा, वो मेरे ऊपर ट्रस्ट क्यों करेगी, वो मेरी बातों पर ट्रस्ट क्यों करेगी, मैं जो बोलूँगा या जो मैं बोलूँगी वो उसको क्यों मानेगा या, या क्यों मानेगी। क्योंकि एक बार कोई इंसान हमें धोखा दे देता है या हमारा ट्रस्ट ब्रेक कर देता है तो वापस से फिर से उसके ऊपर ट्रस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो वही मुझे यहाँ पर दिखाई देता है इस एनर्जी में कि कहीं ना कहीं आपके जो पार्टनर हैं, उन्होंने जो आपको धोखा दिया, आपको जो चीट किया, उस चीज़ का उनको पछतावा भी है और वही सबसे बड़ा ब्लॉकेज भी अभी बना हुआ है। क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि ठीक है, मैं जाके अपना ईगो, अपना जो भी है उसको साइड रख के मैं उससे माफ़ी भी मांग लूँगा एक टाइम के लिए, लेकिन वो मेरे पे क्यों ट्रस्ट करेगी, मेरी बातों पर क्यों ट्रस्ट करेगी वो। तो ये जो थॉट है ना, बस ये थॉट उनको कहीं ना कहीं रोक रहा है, ये थॉट कहीं ना कहीं ब्लॉकेज क्रिएट कर रहा है आपके और उनके रिकॉन्सिलेशन में। अदरवाइज जो वो चाहते हैं वो यहाँ पर क्लियर है, लेकिन ये जो टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है ना, वो यहाँ पर ये बताती है, पहली चीज़ तो ये कि ये खुद बहुत पछतावे वाली एनर्जी में है, ये खुद रिग्रेट में है, इनको खुद को तकलीफ़ हो रही है, आ, इनको अभी ऐसा महसूस हो रहा है कि ये जो झूठ बोला, ये जो धोखा दिया, इससे मैंने किसी का कोई नुकसान नहीं किया, इससे सिर्फ मैंने मेरा नुकसान किया है, इससे सिर्फ मैंने अपने लिए परेशानियां खड़ी करी हैं। क्योंकि इनको अभी आपकी याद भी आती है और इनको, इनको ये भी है कि आपके बिना ये नहीं रह पा रहे हैं, आपके बिना खुश नहीं रह पा रहे हैं। पहले इनको इस चीज़ का एहसास नहीं था, बट जब आपसे दूर हुए देन इस चीज़ की रियलाइजेशन भी इनको हुई है। तो उसके बाद में इनको यही हो रहा है कि जो भी इन्होंने किया, जो भी धोखा, जो भी माइंड गेम से खेल रहे थे, उससे इन्हीं को तकलीफ़ ज़्यादा हो रही है। कहते हैं ना कि खुद ही के, आ, खुद ही के जाल में खुद ही फंस रहे हैं, खुद ही खुद ही ने जो चीज़ें की वो आ, इनको ही नुकसान पहुंचा रही हैं। इनको नहीं मालूम था कि ऐसे नुकसान पहुंचाएंगी चीज़ें, बट इन्हीं को कहीं ना कहीं वो चीज़ें नुकसान पहुंचा रही हैं। तो ऐसी एनर्जी है यहाँ पर आपके पर्सन की। कुछ और एनर्जीज भी मैं यहाँ पर देखना चाहूँगी, यहाँ से देखेंगे। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड कीजिए हमारे व्यूवर जिस पर्सन के बारे में सोच रहे हैं उस पर्सन के लेट नाइट थॉट्स क्या है हमारे व्यूवर्स के लिए। Intensity, Laziness, the lovers, excision, breakthrough. यहाँ पर अगर मैं देखूँ आपके पर्सन की एनर्जीज़ को तो मुझे यहाँ पर क्लियरली दिखाई देता है कि आपके पर्सन सबसे पहले जो तो आपके लिए ना बहुत कुछ फील कर पा रहे हैं, मतलब आपके लिए जो प्यार है, फीलिंग्स है, वो बढ़ रही हैं, ठीक है। आपके साथ एक लगाव उनको और ज़्यादा, मतलब आपके लिए जो भी एक फीलिंग है, इमोशन है, वो बढ़ रहा है आपके लिए, डे बाय डे वो बढ़ रहा है, ठीक है। मतलब डे बाय डे फीलिंग और इमोशन का बढ़ना मतलब कि आपकी याद उनको आ जाए, फिर उससे ज़्यादा कल, मतलब एक क्रेविंग बढ़ रही है अंदर से, एक क्रेविंग हो रही है, कुछ ऐसी वाली एनर्जी, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई देता है कि आपके पर्सन का कहीं ना कहीं आपकी तरफ एक खिंचाव सा वो महसूस कर रहे हैं, बार बार आपके लिए फील करना, बार बार आपका ख्याल आ जाना, बार बार आपको याद करना, आपके साथ you know एक अपनापन सा महसूस होना, ऐसा मन करना कि इस टाइम वो मेरे पास होती या इस टाइम जो है मैं उससे बात कर पाता या मैं उससे मिल पाता, you know ऐसे ऐसे ख्याल इनको आते हैं, ठीक है। ये कहीं ना कहीं एक नेगेटिव एनर्जी से पॉजिटिव एनर्जी की तरफ बढ़ रहे हैं, ये भी मुझे दिखाई दे रहा है इंटेंसिटी की एनर्जी से। एक डार्क एनर्जी जिससे निकल के लाइट की तरफ जा रहे हैं, लाइट एनर्जी की तरफ बढ़ रहे हैं, पॉजिटिव एनर्जी की तरफ बढ़ रहे हैं। I feel कि अपने जो भी इनका नेचर रहा, वो जो धोखा देना है, झूठ बोलना है, प्लेयर वाली एनर्जी है, सीरियस नहीं लेना चीज़ों का, मे बी वो उन उस डार्क एनर्जी से ये लाइट की तरफ बढ़ रहे हैं, पॉजिटिविटी की तरफ बढ़ रहे हैं। मे बी आपके पर्सन जो है अपने अंदर बदलाव लाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई देता है कि वो अपने अंदर बदलाव लाने की कोशिश कर रहे हैं। बट uh, मुझे यहाँ पर ऐसा भी दिखाई देता है गाइस कि जैसे कि आपके पर्सन ना थोड़ी सी ऐसी एनर्जी में, कई बार हम ऐसा नहीं हो जाते कि हमें पता होता है कि हम हम हमारे लिए क्या सही है, लेकिन हम चाह कर के भी उसकी तरफ एक्शन नहीं ले पाते हैं। हम बस ये कर रहे होते हैं कि कल करेंगे, कल करेंगे, कल करेंगे। तो मुझे कुछ वैसा भी दिखाई देता है आपके पर्सन का, जैसे कि वो चीज़ों को थोड़ा सा टाल भी देते हैं कि कल करते हैं, कल करते हैं। थोड़ा लेज़ी सी एनर्जी भी मुझे यहाँ पर दिखाई देती है, मतलब और ये लेज़ी एनर्जी भी इसलिए हो रही है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी थकान मुझे दिखाई देती है। ऐसा दिखाई देती है जैसे कि आपके पर्सन काफ़ी थक गए हैं मेंटली। मुझे इनकी ये, ये टायर्ड जो एनर्जी है मेंटली दिखाई देती है, मतलब दिमाग इनका थक गया बहुत ज़्यादा सोच सोच करके हर चीज़ के बारे में। ऑफ कोर्स ये अपने अंदर बदलाव लाना चाहते हैं और उसकी कोशिश में भी है, लेकिन अभी इनकी कुछ एनर्जी ऐसी चल रही है कि जैसे कि आ, ये सोच बहुत ज़्यादा रहे हैं लेकिन एक्शंस उस हिसाब से नहीं ले रहे हैं। जिस हिसाब से सोच रहे हैं ना, जिस हिसाब से इनके दिमाग में चीज़ें चल रही है, उस हिसाब से एक्शंस नहीं आ रहे हैं इनके। एक लेज़ी सी एनर्जी है। आप ये कह सकते हो कि आपके पर्सन जो हैं थोड़ा सा आ, उनको कभी-कभी ऐसा लगता है कि आ, बहुत, जैसे कि उनको लगता है बहुत एनर्जी लग जाएगी मेरी, बहुत। हमें कभी-कभी कुछ चीज़ें ऐसी लगती है ना कि कल करेंगे इस काम को, आज टालते हैं, थोड़ा और सोच लेते हैं, थोड़ा और समझ लेते हैं, या हम कोई काम करना तो चाहते हैं लेकिन उसको हम जो है यही करते रहते कि मतलब हम, हम ये कहते हैं कि वो हमारा शुरू ही नहीं हो पा रहा काम, हम कर ही नहीं पा रहे हैं। हम सोचते तो बहुत है उसके लिए, फील तो बहुत कुछ करते हैं, इमोशंस तो उस काम के लिए बहुत है, लेकिन एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। और हम फिर हम ये ढूंढते ढूंढते घूमते रहते ये ढूंढते हुए कि आ, कोई अच्छा टाइम मिल जाए, कोई अच्छा मुहूर्त मिल जाए जिसमें हम काम को शुरू करते हैं, लेकिन हम वो भी कर लेते हैं, उसके बावजूद भी हम उसमें नहीं कर पाते हैं, टाइम निकल जाता है, कल कर लेंगे या आज मन नहीं है, आज मुझे सही नहीं लग रहा, आज मुझे अच्छा नहीं लग रहा, आज मैं अच्छा नहीं फील कर रहा। तो यही सारी एनर्जी आपके पर्सन की भी हो रही है कि वो भी कुछ ना कुछ उनके साथ भी ऐसा ही चल रहा है। वो आपके अब, अब वो अपने अंदर बदलाव ला रहे हैं और चीज़ों में भी लेके आना चाहते हैं, लेकिन उनके साथ कुछ ऐसा ही चल रहा है, आज नहीं कल, आज थोड़ा ठीक फील नहीं हो रहा, आज मन नहीं कर रहा, आज शायद you know सही नहीं रहेगा इस, इस तरफ एक्शन लेना या ये करना। सो ऐसा कुछ है यहाँ पर। बट ऐसा पता है तब भी होता है जब हमारी, हम कोई चीज़ के लिए रेडी रहते हैं कि हमें ये करना है, लेकिन उस चीज़ की डिवाइन टाइमिंग नहीं आई होती ना, तब भी ऐसा इंसान के साथ होता है। तो I feel कि आपके कनेक्शन में भी डिवाइन टाइमिंग है और उस डिवाइन टाइमिंग की वजह से ही आपके पर्सन कल परसों ऐसे कर रहे हैं, आज मन नहीं कर रहा, आज मुझे समय ठीक नहीं लग रहा, आज चीज़ें ठीक नहीं हैं, कल करते हैं। ये तब होता है जब डिवाइन टाइमिंग आने वाली होती है, लेकिन हो डिवाइन टाइमिंग है नहीं, लेकिन आगे इन फ्यूचर आने वाली है। तो जब तक डिवाइन टाइमिंग नहीं आ जाती तब तक यही चीज़ हमारी जो है हम टालते रहते हैं कि भाई अभी ठीक है, वो चीज़ें तो हो गई, दिमाग में वो थॉट्स तो आ गए, लेकिन अभी वो सही वक्त नहीं आया जब हम एक्शन ले लें। तो कुछ चीज़ें हमारी सामने होती हैं, हम करना भी चाहते हैं लेकिन हम नहीं कर पाते, उसके ऊपर उसके वो भी एक यूनिवर्स का ही रीज़न है। और जब कर जब ना हम कितना ही लेज़ी क्यों ना हो, कभी-कभी कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना, हम लेज़ी क्यों ना हो फिर भी हम कर जाते हैं, क्योंकि ऊपर वाला कहीं ना कहीं चाह रहा होता है, क्योंकि उस चीज़ की कहीं ना कहीं डिवाइन टाइमिंग होती है।
तो यहाँ पर मुझे ये जो एनर्जी आपके पर्सन की आ रही है ना, वो यही बताती है कि इसमें भी डिवाइन टाइमिंग कहीं ना कहीं रोल प्ले कर रही है। और जैसे कि कहते हैं ना कि सही वक्त पर सही चीज़ें होंगी, तो ये इस कनेक्शन का भी सही वक्त आना भी बाकी है और वो सही वक्त पे ही चेंजेस भी देखने को मिलेंगे और चीज़ें बेटर होते हुए भी दिखेगी सही वक्त पर, ठीक है। तो ऐसा कुछ यहाँ पर है। और इसके अलावा मैं एक कार्ड जो है यहाँ से भी देखूँगी। एक्चुअली मैं यहाँ से तीन कार्ड निकालूंगी। वेट, सबसे पहले तो मैं तीन कार्ड्स यहाँ से देखूँगी आपके लिए। यहाँ से क्या मैसेज है आपके पर्सन की तरफ से। I think of you all day long. सारे दिन भर ही आपके बारे में सोचते रहते हैं, सारे दिन भर इनके दिमाग में सिर्फ आप ही का ख्याल रहता है। सबसे पहले मैसेज तो ये जो कि यहाँ पर बताएं, यू आर माई इंस्पिरेशन, आप उनकी इंस्पिरेशन हो। मे बी आप उनको हमेशा सपोर्ट करते हो, आप हमेशा उनको अप्रिशिएट करते हो हर चीज़ के लिए। सो, आप हो कहीं ना कहीं उनके लिए इम्पोर्टेंट। वेट गाइस, एंड एक और मैसेज मैं लूँगी यहाँ से। सो गाइज़ यहाँ पर ना मुझे ऐसा दिखाई देता है जैसे कि ये नहीं, ये काफ़ी इंटेंस मैसेज है, इसीलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा मैंने पोज लिया, इसीलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा रुकी इस मैसेज को देने से पहले। बट ये मैसेज कहीं ना कहीं मुझे ये बताता है गाइज़ कि जैसे आपके पर्सन ना एक चीज़, एक बात आपसे कहना चाहते हैं, जैसे कि आपसे ये कहना चाहते हैं कि मेरे लिए मैटर नहीं करता, बाहरी सुंदरता उतना मैटर नहीं करती। ये कहना चाहते हैं कि बाहरी सुंदरता उतना मैटर नहीं करती है। I feel जैसे आपको ये कहना चाहते हैं कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, तुम्हारा नेचर देख के मैं तुमसे प्यार करता हूँ, तुम्हारे नेचर से, जिस तरीके की तुम पर्सन हो, जिस टाइप के तुम पर्सन हो, उससे मैं प्यार करता हूँ, सकल सूरत से नहीं। मतलब कि आ, जैसे कि ये कहना चाहते, ये नहीं कहना चाहते कि आप दिखने में अच्छे नहीं हो, you know कुछ लोग इसको थोड़ा रॉन्ग वे में ले जाते हैं। आपके पर्सन ये नहीं कहना चाहते कि आप दिखने में अच्छे नहीं हो, वो जस्ट ये कहना चाहते हैं कि मुझे सिर्फ अट्रैक्शन नहीं है, मुझे प्यार है, मुझे कहीं ना कहीं तुम्हारी आदतें पसंद है, तुम्हारी हैबिट्स पसंद है, तुम्हारा नेचर पसंद है, तुम तुम जिस टाइप के पर्सन हो वो पसंद है, ना कि तुम्हारी खूबसूरती। और खूबसूरती वो अपनी अलग जगह है, एक्चुअली वो उससे सबसे पहले अट्रैक्ट हुए हैं। आ, अच्छा दिखना भी ज़रूरी है, क्योंकि पहले इंसान उसी से अट्रैक्ट होता है, देन बातचीत होती है। नेचर इंसान बाद में देखता है, नेचर इंसान तब देखता है जब बातचीत हो, जब साथ रहें, और फिर उसके बाद में नेचर देखा जाता है। You know nature कोई भी ऐसे ऊपर से नहीं देख सकता। सो, वैसे तो आप इनको पसंद हो, बट uh, वही मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि आप इनको ऐसे अच्छे नहीं लगते, वैसे भी आप इनको पसंद हो, बट ये ये शो करना चाहते हैं कि मुझे मतलब आई फील कि वो ये कह करके ये शो करना चाहते हैं कि ये कोई अट्रैक्शन नहीं है मेरी तरफ से, ये प्यार है। अट्रैक्शन होती तो वो सूरज से होती, बट मुझे तुम्हारे नेचर से प्यार है, तुम्हारी आदतों से प्यार है। तो आई फील कि ये इस इमोशन को एक्सप्रेस करना चाहते हैं इस मैसेज के थ्रू। कहना चाहते हैं कि इनके लिए सुंदरता मायने इतनी नहीं रखती है जितना कि नेचर मायने रखता है। और अगर ये अपने लिए चूज़ भी करते हैं अपना लाइफ पार्टनर तो वो नेचर देख के चूज़ करेंगे, ना कि सूरत देख के। ठीक है, लेट्स सी, यहाँ से मैं एक मैसेज लूँगी, ओनली वन। प्लीज़ यूनिवर्स एक कार्ड दीजिए हमें। लेट्स सी यहाँ पर क्या मैसेज है आपके लिए। Make a choice soon, bottom of the deck से है। सो गाइस यहाँ पर ये जो मैसेज है वो ये मैसेज मुझे ये बताता है, या ये मैसेज मुझे ये आ, ये कार्ड जो ये मैसेज देता है आपके लिए, इन फ्यूचर आगे आने वाले टाइम पे आपके सामने चॉइसेस होंगे गाइस। ठीक है, ऐसी कुछ सिचुएशन मैं बनते हुए देख रही हूँ जहाँ पर आपको चूज़ करना पड़ सकता है इन फ्यूचर। ठीक है, आपके लिए दो तीन ऑप्शंस आपके सामने हो सकते हैं जहाँ पर आपको चूज़ करना पड़े कि आपको क्या चाहिए, कुछ ऐसा, या हो सकता है कि आपके पर्सन ही आपके सामने कुछ ऐसे रखे, बट आप ये मोटा मोटा ये मान के चलो कि इन फ्यूचर मैं कुछ ऐसा देख रही हूँ जहाँ आपको चूज़ करना पड़ सकता है अपने लिए, कोई एक डिसीज़न लेकर के कोई एक चीज़ चूज़ करनी पड़ सकती है। ठीक है, दो तीन ऑप्शन, दो ऑप्शन या दो से ज़्यादा ऑप्शन आपके सामने हो सकते हैं, एंड वहाँ पर फिर होगी आपकी चॉइस, आपका डिसीजन। सो आप ना, मैं यही कहूँगी इस चीज़ के लिए आप प्रिपेयर कैसे रह सकते हो, इस चीज़ के लिए प्रिपेयर आप ऐसे रहिए कि आप अपने दिमाग में ये क्लियर रखिए कि आपको चीज़ें कैसी चाहिए और क्या चाहिए अपनी लाइफ में। जब आप इन चीज़ों के लिए क्लियर रहोगे तो जब आपके सामने ऑप्शन भी आएंगे ना, तो आपको पता है कि मुझे ये चीज़ चाहिए, तो आप उसी चीज़ को चूज़ करोगे अपने लिए, राइट। तो आप इस चीज़ के लिए क्लियर रहिए अपने माइंड में, क्योंकि आपके सामने इन फ्यूचर आपको कोई एक फैसला लेना पड़ सकता है, आपको कोई एक चीज़ चूज़ करनी पड़ सकती है। ऑल राइट, सो या thank you so much guys. ये थी आप लोगों के लिए एक छोटी सी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट की हो, आई होप आपको पसंद आई हो। रेजोनेट की हो तो मुझे बताना ज़रूर कमेंट बॉक्स में, पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care, see you again.